वर्षों पहले हमने एक बड़ा सपना देखा सपना एक ऐसा उक्रम बनाने का जो उतकर्षता के मिसाल बने लोगों को सशक्त बनाए और राष्ट्र निर्बान में सहयोग करे वो सपना आज व्यापार जगत की एक प्रेणना दायक गाथा है नई उचाईयों को छूते हुए हमने स्टीनिंग, पावर, माइनिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षित्र में अपनी छाप छोड़ी है और हम लगातार आगे बढ़ते हुए नई सोच के साथ जीवन बदल रहे हैं और द्योगिक उर्जा से परिपूर्ण ये विस्मयकारी गहानी है हिम्मत, आत्म विश्वास और दूरदर्शिता की बहुराश्ट्रिय संगठन ओपी जिंदल ग्रूप का हिस्सा जिंदल स्टील एंड पावर लिमिटेड 3.6 बिलियन यूइस डॉलर का और द्योगिक सामराज्य है जिसमें 50,000 से ज्यादा लोग 11 देशों और 3 महाद्वीपों में काम करते हैं इसके साथ ही कंपनी 39 देशों में निर्याद भी करते हैं साल दर साल चका चौन्द कर देने वाली तरक्की में हमें उस मकाम पर पहुँचाया जहां हमने सर्वश्रेष्ट तकनीक, प्रणाली एवं मानव संसाधन के मध्यम से अपनी स्वदेशी उत्पादन क्षमताओं का इस्तिमाल कर ये साबित किया कि भारत में निर्मान की अनंत संभाव नाए है लाज साइज पैरलल फ्लांज बीम्स के पहले निर्माता पाँच मीटर चौडी और कॉयल फॉर्म में तीन मीटर चौडी प्लेट्स के भारत में सबसे पहले निर्माता देश में सबसे पहले 250 x 250 mm तक के अंगल आइरंस के निर्माता, 355 mm diameter round sections वाले bloom cum beam और blank cum round casters वाली एक मात्र कंपनी. भारत की सबसे बड़ी और एक मात्र एकी कृत स्टील कंपनी जो special infrastructure projects के लिए fabricated structures बनाने में सक्षम है. भारत के निजी क्षेत्र में पहला 1000 मेगा वाट का मेगा पावर प्रॉजेक्ट. दुनिया का पहला और सबसे बड़ा सिन गैस से चलने वाला DRI plant. JSPL की असाधरन सफलता का आधार है इसके अत्याधुनिक स्टील और पावर प्लांट्स. ये प्लांट्स खनिच से भरपूर भारत के पूर्वी क्षेत्र में स्थित हैं. 36 गढ़ से लेकर जहारखन और ओडिशा तक हमारे कारखाने देश की बढ़ती स्पात की मांग को पूरा करने में जुटे हैं. रायगढ, 36 गढ़ की सांस्कृतिक राजधानी, JSPL के प्रमुख स्पात संयंत्र का घर है. यहां विश्व का सबसे बड़ा कोल बेस्ट स्पॉंज आइरन प्लांट तो है ही, इसके साथ 3.5 मिलियन टन स्टील मेल्टिंग शॉप, 0.75 मिलियन टन रेल और युनिवर्सल भीम मिल, 8 मिलियन टन प्लेट कम कॉयल मिल और 0.7 मिलियन टन मीडियम और लार्ज स्ट्रक्चर मिल भी यहां उत्पादन कर रहे हैं। वार्शिक 0.7 मिलियन टन्स की क्षमता वाला अत्याधुनिक सीमिन्ट संयंत्र हमारे तेजी से विक्सित होते निर्बान विवसाई में सहायता करता है। ही है जो भारत की सबसे चौड़ी प्लेट्स बनाते हैं। पत्रातु जारखंड में हमारी अत्याधुनिक वायर रॉड मिल है जो बिजली की रफ्तार से हर सेकंड में 100 मीटर वायर रॉड्स बना सकती है। और एक मिलियन टन रीबार मिल है जो निर्बान करती है हमारे सबस से ज्याधा बिकने वाले पैंथर टीम्टी बार्स का। हमने न सिर्फ भारत में बलके अंतराश्ट्री अस्तर पर भी अपनी पहचान बनाई है। JSPL ने एक अत्याधोनिक 1.5 मिलियन टन स्पॉंज आइरन प्लांट शदीद आइरन एंड स्टील कंपनी ओमान में लगाया है। यहां स्टील मेल्टिंग शॉप प्रतिवर्ष 2 मिलियन टन स्क्वेर और राउंड बिलेट्स और ब्लूम्स का निर्मान करती है। इसकी इसी क्षमता के कारण ये प्लांट अरब प्राइदीप की सबसे बड़ी एकी कृत्स पात निर्मानिक आयों में से एक है। JSPL नवीनतम तकनीक के लिए विश्व की अग्रणी तकनीकी संस्थाओं से साजिदारी करता है। इसी तरह JSPL दुनिया में सबसे लंबी रेल बनाता है और भारत में हेड हाडन रेल्स का निर्मान करने वाली ये एक मात्र कंपनी है। ये मेकेन इंडिया का शांदार उदाहरन ही नहीं बलके एक आंदोलन है जिसका लक्ष भारत को विशाल निर्मान केंदर बनाना है। भारत में बढ़ती मेट्रो सेवा और डेरिकेटेड फ्रेट कोरिडोर की बढ़ती मांग का लाब स्वभाविक रूप से JSPL को मिलेगा। 36 गळ के जिलाराय गळ में स्थित्तम्नार में जिंदल पावर ने 3400 मेगवाट के थर्मल पावर प्लांट्स की स्थापना की है जो कारिक शमता में भारत के सर्वोत्तम पावर प्लांट्स में से एक है। इंडिपिंडेंडन्ट पावर प्लांट्स के साथ साथ JSPL के कैप्टिफ पाव प्लांट्स की क्षमता भी 1600 मेगवाट है अरुनाचल प्रदेश में निर्माना धीन हमारे 5500 मेगवाट के चार हाइडरो पावर प्लांट्स डिनेविबल एनरजी के क्षेत्र में हमारी दूरगामी शुरुवात है सतारा महाराष्ट्र में 24 मेगवाट विंड़ पावर प्लांट भी इसी शुरुवात का हिस्सा है JSPL की माइन्स सुनिश्चित करती हैं के स्टील और पावर प्लांट्स में रौ माटीरियल की लगातार आपूर्ती होती रहे भारत के साथ साथ दक्षिन अफ्रीका की कीपसोल कोलेरी माइन्स में भी JSPL सर्वोच चिगुनवत्ता के एंथ्रसाइट और लीन बिटमिनिस कोल का उत्पादन कर रहा है घेरलू बाजार में इस्तेमाल के साथ साथ ही इसे निर्यात भी किया जाता है हम उन चार चुनिंदा कंपनियों में से एक है जिन्हें मोटीज घाटी में खनन अधिकार प्राप्त है पहले चरण में हम तीन मिल्यन टन कोईले का खनन कर रहे हैं और कोल वोश्री के सहायता से कोकिंग कोल का उत्पादन करते हैं दूसरे चरण में खनन 10 मिलियन टन्स तक पहुचने की अपेक्षा है। भविश्य में JSPL संपून आफ्रिका महादवीप में ऐसी ही कई परियोजनाओं को प्रारंब करेगा। उस्ट्रेलिया में वॉलंगॉंग कोल आपरेटिंग माइन में हमारे पास कंट्रोलिंग स्टेक है जो की 652 मिलियन टन्स हार्ट कोकिंग कोल का विशाल भंडार है। आज भी हमारा हर पदम उसी दूरदर्शिता से प्रेविध है जिसने हमारी कई दशकों की सभगता को संभव बनाया है। उसी दूरदर्शिता का उदाहरण है JSPL की मानो संसाधन नीतिया जिसका लक्ष है नमीनतम तक्नीके अपना कर अपने वैवसाई क्षेत्र में मार्ग दर्शक की भूमी का लिभाते हुए उद्योग जगत को प्रेणा प्रदान करना। JSPL ने भारत की विकास गाथा में सराहनिय योगदान किया है तो अपने वैवसाई क्षेत्र में नए प्रतिमान, केवतिमान वो नए मानक स्थापित करने के लिए भी उसे व्यापक स्तर पर जाना जाता है। हमारे से धान्त ही हमारे मार दर्शक हैं और हमारी ये यात्रा एक बड़े उद्देश के लिए समर्पित है। उद्देश जीवन परिवर्तन का, उद्देश पर्यावरण की सुरक्षा का, उद्देश स्वाव लंबन द्वारा सकारात्मक बदला उलाने का, शिक्षा, स्वास्त, पुनरवास और बुनियाधी जरूरतों के क्षेत्र में जेएस पियल ने अपनी सामाजिक कारिक्रमों के द्वारा नौ लाक से ज्यादा जिन्दगियों को छुआ है परियावरण की सुरक्षा के लिए हमारे प्लांट्स और फैक्टरीज में नवी मितम तक्नीक का उपयोग किया जाता है हम जल और वायू की गुणवत्ता को जाचने का और ध्वनी एवं दूसरे वातवरण ये म आप दंडों को अनुमे सीमा में रखने का भरसक प्रयास करते हैं जहां भी संभव हो वहां हम री साइक्लिंग का प्रयास करते हैं फिर वो चाहे जल हो सॉलिड वेस्ट हो कोईला हो या राक हमारे सभी स्टील प्लांट्स में 20 प्रतिशत से ज्यादा हरित क्षित्र है जो ह हमारी वन रूपन योजना का प्रत्यक्ष प्रमाण है। हम जानते हैं सच्चे नायक सिर्फ अपने लिए नहीं जीटते। उनके साथ अंगनित लोगों की विजय होती है। हमारे लिए यही सच्चा नित्रत्व है। हमारे लिए यही है व्यपार का तरीका। JSPL में यही हमारी सीख है और यही है हमारी नीती Jindal Steel and Power Limited Making in India